नमस्कार, मैं स्वतंत्र कुमार और आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Shorthand Team पर। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में दैनिक जागरण के सम्पादकीय से 426 शब्दों के डिक्टेशन को हम लोग लेने वाले हैं। इसे हम लोग दो अलग-अलग स्पीड में लिखेंगे। पहली बार में इसे हम लोग 70 की स्पीड में लिखेंगे, दूसरी और आखिरी बार में इसी डिक्टेशन को हम लोग 80 की स्पीड में लेंगे। अगर आपको इस डिक्टेशन की पीडीएफ की ज़रूरत है या आप इसके महत्वपूर्ण शब्दों की आउटलाइन को जानना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लें। टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ने के लिए आप इसी वीडियो के ठीक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएं, वहां आपको टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मिल जाएगा, वहां से ज्वाइन कर सकते हैं। वहां से ज्वाइन करने में अगर आपको प्रॉब्लम आ रही है तो सीधे आप अपने मोबाइल में टेलीग्राम ऐप को ओपन करें और वहां Shorthand Team टाइप करके भी ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं और पीडीएफ को प्राप्त कर सकते हैं। तो 70 की स्पीड में आपका डिक्टेशन स्टार्ट होगा 5 सेकंड के बाद। तब तक के लिए आप रेडी रहें। स्टार्ट। यह महज दुर्योग नहीं कि जब पाकिस्तान का सिंध प्रांत फौज के दमन से कराह रहा है, तब उसी समय जम्मू कश्मीर में पाकिस्तानी सेना के उस हमले को काले दिन के रूप में याद किया जा रहा है जो अक्टूबर 1947 में किया गया और जिसकी तबाही के निशान अभी भी मिट नहीं सके हैं। पाकिस्तानी सेना किस तरह भारत और अफगानिस्तान के लिए सिरदर्द बनने के साथ खुद अपने देश के लिए एक बड़ा खतरा बन गई है, इसकी गवाही सिंध के साथ-साथ बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा प्रांत भी दे रहा है। पाकिस्तान के कब्जे वाला कश्मीर और खासकर गिलगित बाल्टिस्तान भी पाकिस्तानी सेना के दमन की कहानी कह रहा है। पाकिस्तानी सेना अपनी मनमानी इसलिए कर पा रही है क्योंकि इमरान खान सरकार उसकी कठपुतली के तौर पर काम करना पसंद कर रही है। वह पाकिस्तानी जनरलों की रबर स्टैंप से अधिक कुछ नहीं रह गई है।
इसे बयान कर रहे हैं सिंध के विस्फोटक हालात। पाकिस्तानी सेना ने विपक्षी नेताओं का दमन करने के मकसद से सिंध प्रांत के पुलिस प्रमुख का अपहरण करके अपनी उसी निरंकुशता की याद दिलाई जो उसने पूर्वी पाकिस्तान यानी आज के बांग्लादेश में दिखाई थी। चूँकि इसके नतीजे अच्छे नहीं होने वाले, इसलिए भारत को सतर्क रहना होगा। वैसे तो पाकिस्तान की कोई भी लोकतांत्रिक सरकार आतंकियों को पालने वाली अपनी भ्रष्ट सेना के वर्चस्व से बाहर नहीं निकल सकी, लेकिन शायद इमरान सरकार सबसे कमज़ोर और नाकारा है, चूँकि उसे सेना ने ही छल कपट से सत्ता में आसीन किया है, इसलिए वह उसके आगे भीगी बिल्ली बनी हुई है। आंतरिक अशांति से घिरे पाकिस्तान के हालात ऐसे हैं कि वहाँ कुछ भी अनर्थ हो सकता है। लोग जितना इमरान सरकार से खफा हैं, उतना ही सेना से भी। हालाँकि पाकिस्तान बदहाल और बदहवास है, लेकिन उसके सुधरने के कोई आसार नहीं। वह अपने लोगों के साथ साथ विश्व समुदाय की आँखों में धूल झोंकने का ही काम कर रहा है। पाकिस्तान यह तो चाह रहा है कि वह एफ़ ए टी एफ़ की ग्रे लिस्ट से बाहर आ जाए, लेकिन इसके लिए ज़रूरी कदम उठाने के बजाय दुनिया को गुमराह करने की कोशिश कर रहा है।
यह ठीक है कि चीन और तुर्की जैसे देशों को छोड़कर शेष विश्व पाकिस्तान की चालबाजी को भांप रहा है, लेकिन भारत इतने से संतुष्ट नहीं हो सकता कि वह एफ ए टी एफ की ग्रे लिस्ट में बना रहेगा। भारत इसकी अनदेखी नहीं कर सकता कि वह वैश्विक संस्था पाकिस्तान को दंडित करने के बजाय उसे मोहलत देने का काम कर रही है। हैरानी नहीं कि इसी कारण वह सही रास्ते पर चलने से इनकार कर रहा हो। स्टॉप। दोस्तों, इसी डिक्टेशन को दूसरी बार में हम लोग 80 की स्पीड में लेंगे और आपका समय स्टार्ट होगा पाँच सेकंड के बाद। तब तक के लिए आप रेडी रहें। स्टार्ट। यह महज दुर्योग नहीं कि जब पाकिस्तान का सिंध प्रांत फौज के दमन से कराह रहा है, तब उसी समय जम्मू कश्मीर में पाकिस्तानी सेना के उस हमले को काले दिन के रूप में याद किया जा रहा है, जो अक्टूबर 1947 में किया गया और जिसकी तबाही के निशान अभी भी मिट नहीं सके हैं। पाकिस्तानी सेना किस तरह भारत और अफगानिस्तान के लिए सिरदर्द बनने के साथ खुद अपने देश के लिए एक बड़ा खतरा बन गई है, इसकी गवाही सिंध के साथ साथ बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा प्रांत भी दे रहा है। पाकिस्तान के कब्जे वाला कश्मीर और खासकर गिलगित बाल्टिस्तान भी पाकिस्तानी सेना के दमन की कहानी कह रहा है। पाकिस्तानी सेना अपनी मनमानी इसलिए कर पा रही है क्योंकि इमरान खान सरकार उसकी कठपुतली के तौर पर काम करना पसंद कर रही है। वह पाकिस्तानी जनरलों की रबर स्टैम्प से अधिक कुछ नहीं रह गई है, इसे बयान कर रहे हैं सिंध के विस्फोटक हालात। पाकिस्तानी सेना ने विपक्षी नेताओं का दमन करने के मकसद से सिंध प्रांत के पुलिस प्रमुख का अपहरण करके अपनी उसी निरंकुशता की याद दिलाई जो उसने पूर्वी पाकिस्तान यानी आज के बांग्लादेश में दिखाई थी। चूँकि इसके नतीजे अच्छे नहीं होने वाले, इसलिए भारत को सतर्क रहना होगा। वैसे तो पाकिस्तान की कोई भी लोकतांत्रिक सरकार आतंकियों को पालने वाली अपनी भ्रष्ट सेना के वर्चस्व से बाहर नहीं निकल सकी, लेकिन शायद इमरान सरकार सबसे कमज़ोर और नाकारा है। चूँकि उसे सेना ने ही छल कपट से सत्ता में आसीन किया है, इसलिए वह उसके आगे भीगी बिल्ली बनी हुई है। आंतरिक अशांति से घिरे पाकिस्तान के हालात ऐसे हैं कि वहाँ कुछ भी अनर्थ हो सकता है। लोग जितना इमरान सरकार से खफा हैं, उतना ही सेना से भी। हालाँकि पाकिस्तान बदहाल और बदहवास है, लेकिन उसके सुधरने के कोई आसार नहीं। वह अपने लोगों के साथ साथ विश्व समुदाय की आँखों में धूल झोंकने का ही काम कर रहा है। पाकिस्तान यह तो चाह रहा है कि वह एफ़ ए टी एफ़ की ग्रे लिस्ट से बाहर आ जाए, लेकिन इसके लिए ज़रूरी कदम उठाने के बजाय दुनिया को गुमराह करने की कोशिश कर रहा है। यह ठीक है कि चीन और तुर्की जैसे देशों को छोड़कर शेष विश्व पाकिस्तान की चालबाजी को भांप रहा है, लेकिन भारत इतने से संतुष्ट नहीं हो सकता कि वह एफ़ ए टी एफ़ की ग्रे लिस्ट में बना रहेगा। भारत इसकी अनदेखी नहीं कर सकता कि यह वैश्विक संस्था पाकिस्तान को दंडित करने के बजाय उसे मोहलत देने का काम कर रही है। हैरानी नहीं कि इसी कारण वह सही रास्ते पर चलने से इनकार कर रहा हो। स्टॉप। तो दोस्तों, इस तरह से आज का वीडियो हम लोगों का कंप्लीट हुआ। मेरा प्रयास अगर आपको अच्छा लगा तो कृपया इस वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दिया करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जस्ट बगल में आपको बेल आइकन मिलेगा, उसे भी प्रेस कर दें ताकि मेरे लेटेस्ट वीडियोज आपको समय समय पर मिलते रहें और आप घर बैठे संकेत लिपि को सीख सकें। धन्यवाद।